आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मंदिर वही बनाएंगे, राम मंदिर जो है वो 2024 तक कंप्लीट होगा। हम सब एक्साइटेड हैं दोस्तों कि 2024 तक राम मंदिर कंप्लीट होगा। इनफैक्ट मैं भी एक्साइटेड हूं। लेकिन आज एक चीज की कमी लगती है दोस्तों, भगवान राम, जैसे मैं तो स्क्रिप्चर्स पढ़ता ही हूँ, इसको कवर भी करता हूँ, भगवान राम की टीचिंग्स को कोई नहीं लेता। अनफॉर्चुनेटली ये सच है। भगवान राम तो बहुत सब बोलते हैं जय श्री राम जय श्री राम, बट उनकी टीचिंग्स को फॉलो करना चाहिए। उनकी टीचिंग्स को आज कोई फॉलो नहीं कर रहा। बट एनीवे, राम मंदिर कंप्लीट होगा 2024 तक। यहां पे वीएचपी विश्व हिंदू परिषद के प्रेसिडेंट ALOK KUMAR ने इंटरव्यू दिया है, इंडियन एक्सप्रेस ने बहुत अच्छे से छापा है। तो उन्होंने कुछ सवालों के जवाब दिए हैं, देखते हैं हम क्या बोला है उन्होंने। यार देखो, आप चैनल को तुमको सब्सक्राइब करना है। हर संडे को मैं स्पेशल लेक्चर लेके आऊंगा। कल मैं भारत का संपूर्ण इतिहास कवर करूंगा और जितनी नॉलेज है ना मैं सब आपको दे दूंगा। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, जितना हो सके शेयर करो और इंस्टा पे तो मुझे फॉलो करो। मैं छोटी छोटी स्टोरीज डालूंगा, आपको बहुत मजा आने वाला है। तो अभी इसी वक्त इंस्टा पे फॉलो करो, जुड़ना चाहते हो तो फॉलो करो। टेलीग्राम जब तक हमारी वेबसाइट नहीं रेडी होती, अभी 2-3 दिन लगेंगे, मतलब प्रॉपर कस्टमाइजेशन में थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक आप Study Glows के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो। यहाँ पे आपको सबसे पहले pdf मिल जाएगी। तो दोस्तों इशू ये है कि देखिए, वाराणसी कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया है। अच्छा, ज्ञानवापी मॉस्क पे मैंने एक सेपरेट लेक्चर बना दिया है, वो अपलोड हो गया है, आप जरूर देख लीजिएगा। तो, अ, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दे दे रहा हूं। तो वाराणसी कोर्ट ने ऑर्डर किया कि archaeological survey of India proper physical survey करे, कॉम्प्रिहेंसिव सर्वे करे कि क्या ज्ञानवापी मॉस्क में के नीचे क्या कोई मंदिर था, था तो किस भगवान का था, यह कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया है। उसके बाद उस कंटेक्स्ट में यह इंटरव्यू छपा है। तो सबसे पहला सवाल तो यही है कि काशी इशू को मार्गदर्शक मंडल ने क्यों डिस्कस नहीं किया। तो यहां पे बोलते हैं कि देखिए, राम जन्मभूमि अभी सबसे इंपॉर्टेंट इशू है, ALOK KUMAR का यह कहना है। और राम लला जो है वो गर्भगृह, जो कि मेन होता है ना, गर्भगृह सेंटर सैंक्टम होता है जहां पे भगवान को रखा जाता है, वहां पे राम लला को इंस्टॉल किया जाएगा। तो अभी सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो हमारा राम जन्मभूमि है और ये जो काम है 2024 तक कंप्लीट हो जाएगा, तब तक हम कोई भी इशू नहीं लेने वाले। बाकी इन्होंने बोला है कि वाराणसी कोर्ट का क्या, तो ALOK KUMAR बोलते हैं देखिए ये एक इंटरिम ऑर्डर है कोर्ट की तरफ से, जब तक अभी कुछ नहीं सामने आता, ठोस नहीं सामने आता, हम कुछ भी नहीं बोलेंगे। अभी हम देखेंगे, जब कुछ सामने आएगा तभी हम बोलेंगे। फिर इनसे पूछा है कि आप कोर्ट के ऑर्डर को कैसे देखते हो, तो यहाँ पे ये बोलते हैं, देखिए कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया है, बहुत अच्छी बात है। कुछ चीजें मैं मतलब जो इन बिटवीन द लाइंस इन्होंने बोला है वो भी मैं आपको बता रहा हूं। तो इन्होंने बोला ये भी है कि हिस्टोरिकल फैक्ट्स और फैक्ट्स अभी हमारे पास नहीं, मतलब हमारे पास है, तो ऑर्डर यही है कि हम सारे फैक्ट्स को निकालें, उसको एनालाइज करें। और जहां तक विश्व हिंदू परिषद कंसर्न है, हम अभी इस तरीके का मैटर 2024 तक नहीं लेने वाले। पहले हम राम मंदिर को, राम जन्मभूमि यहां पे जो मंदिर बनने वाला है, सबसे पहले हम उसको कंप्लीट करेंगे। और जब हम रामलला टेंपल को इंस्टॉल करेंगे तब पहले एक टास्क पूरा करेंगे, उसके बाद कि दूसरे टास्क की तरफ जाएंगे, तब हम काशी इशू पे और अच्छे से बात कर पाएंगे। फिर उसके बाद दोस्तों ये पूछा गया है कि राम जन्मभूमि मूवमेंट जिसने बीजेपी को हेल्प की थी, देखिए पूरा मूवमेंट चला था, आपको पता ही है, लाल कृष्ण आडवाणी की रथ यात्रा, फिर उसके बाद ला, लालू प्रसाद यादव ने लाल कृष्ण आडवाणी को रोक लिया, उसके बाद पूरा ये जो मूवमेंट चला है नाइनटीन नाइंटीज़ में, एकदम पॉलिटिक्स ही बदल के रख दी थी, जिसकी वजह से बीजेपी पावर में आई इस मुद्दे पे, है ना। जनसंघ था, पहले जनसंघ आया, फिर बीजेपी बनी, और उसके बाद राम जन्मभूमि मुद्दे पे पावर में आई। नाइनटीन एटीज़ में दोस्तों खाली दो सीटें मिली थी, अगले इलेक्शन हुए सीधा अस्सी सीटें, आप समझ रहे हैं, और उसके अगले इलेक्शन में तो पावर में आ गई बीजेपी। तो यहां पे जिस तरीके से राम जन्मभूमि की लहर चली, जिसने बीजेपी को बहुत मदद की, क्या एक और पॉलिटिकल इंपैक्ट होने वाला है काशी इशू की वजह से? आप रिलेट कर पा रहे होंगे। देखिए सबसे पहले आप ज्ञानवापी मॉस्क का ही वीडियो देखिएगा, तब आप रिलेट कर पाएंगे। यह बहुत बड़ा इशू हो गया है। तो यह ये बोलते हैं कि देखिए बार बार यही ये रिपीट करते हैं कि पॉलिटिकल इंपैक्ट की कोई बात ही नहीं है। मैंने फिर बोल रहा हूं कि 2024 तक अभी हम इस इशू पे बात नहीं कर सकते, हम इसको कंसिडर भी नहीं करेंगे। अभी हमारा पहली प्रायोरिटी यही है कि सबसे पहले राम मंदिर को बनाया जाए। फिर उसके बाद बोला है कि कुछ साल पहले वीएचपी स्लोगन यह था, अयोध्या तो बस झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। अब आपकी स्ट्रैटेजी क्या होगी आप देख सकते हैं ना, इन बिटवीन द लाइंस पढ़िए। तो बोलते हैं कि फिर we are actually focused on the झांकी अयोध्या पे, और अभी बाकी के चीजों को हम देखेंगे। हमने अभी काफी डोनेशन राम मंदिर के लिए, मैंने भी डोनेशन दिया दोस्तों, राम मंदिर के लिए हमने डोनेट किया है, पूरे भारतवर्ष ने डोनेट किया है। तो हमारी पहली प्रायोरिटी यही है कि 2024 तक कंप्लीट करें मंदिर को। तो अभी हम काशी और मथुरा को, मथुरा तो देखिए एक भगवान कृष्ण की नगरी, एक समय पे मथुरा में हजारों टेंपल थे, 4000 से ज्यादा मंदिर अकेले मथुरा में ही थे। लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा वो मंदिर विलुप्त होते गए। अब ठीक है, तो यहां पे सारी चीजें को देखना पड़ेगा। और फिलहाल अभी जो पूरा फोकस है वीएचपी का वो यही है कि हमको राम मंदिर बनाना है। तो ये दोस्तों एक छोटा सा इंटरव्यू था, और जैसा कि मैंने बताया कि ज्ञानवापी मॉस्क पे मैंने ऑलरेडी लेक्चर बना दिया है, तो आप जरूर देखिएगा। और इसकी pdf चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप जरूर लें। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. Channel को सब्सक्राइब करो यार। Thank you.